दोस्तों नमस्कार। हिंदी में लिखे अंकों को पढ़ने में बहुत से बच्चों को, लोगों को समस्या का सामना करना पड़ता है और इसके लिए कंप्यूटर में कोई विशेष प्रोग्राम नहीं है। एक्सेल भी इसके लिए साइलेंट हो जाता है। इसके लिए हमें मैनुअली फार्मूला बनाना पड़ता है। तो अभी तक आप एक्सेल अगर यूज़ कर रहे हैं तो आप देखिए वहाँ पर इस प्रकार का कोई फंक्शन अवेलेबल नहीं है कि जो आपके नंबर्स को शब्दों में पढ़ सके। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए इस प्रकार से एक फार्मूला बना के लाया हूँ। आप इसे एक बार स्क्रीन पर देख लें। दोस्तों यहाँ पर लिखा है अंकों में संख्या टाइप करें। यहाँ पर आपने कोई भी नंबर टाइप करना है जिस नंबर को आप पढ़ना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए आप 225 पढ़ना चाहते हैं तो आप यहाँ पे दो लिखेंगे, अगले सेल में आएँगे, फिर दो लिखेंगे, 25 लिखेंगे। हर एक सेल में आप अंक लिखेंगे तो नीचे एकदम से साथ में आ रहा है 225, इसको 225 पढ़ेंगे। आप का अंक बढ़ रहा है 8225, अठानवे हज़ार दो सौ पच्चीस, जीरो डाल देते हैं, कोई चेंज नहीं। तीन करोड़ दो लाख अठानवे हज़ार दो सौ पच्चीस। इस प्रकार से आप देखिए सतासी खरब बयालीस अरब तेरह करोड़ दो लाख अठानवे हज़ार दो सौ पच्चीस। इतनी बड़ी संख्या को पढ़ने में दिक्कत आती है। ये वाली शीट आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। इसमें फॉर्मूला लिख दिए गए हैं। आप इसे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करें। ये आपको गूगल शीट के रूप में भी अवेलेबल हो जाएगी, आपके फ़ोन में भी चलेगी। आप कोई भी नंबर है यहाँ पे नंबर डाल दीजिए, ये एकदम से बता देगा कि इसको किस प्रकार से पढ़ा जाना है। जब आप बैंक में चेक भरते हैं या आप अपना रोल नंबर शब्दों में लिखना चाहते हैं, कहीं भी आप शब्दों में लिखना चाहें, आपके छोटे बच्चों को आप ट्रेनिंग दे रहे हैं किस प्रकार से पढ़ा जाना चाहिए, आपके लिए शीट वहाँ पर बहुत हेल्पफुल है। इसके लिए बहुत मेहनत से एक फार्मूला तैयार करना पड़ेगा। आप चाहें तो इस शीट को ही डाउनलोड कर लें, उसके बाद इसे सीख लें, या आप एक्सेल के स्टूडेंट हैं तो आप इसको और ज़्यादा अच्छे से समझ कर और ज़्यादा इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम नंबर डालते हैं जैसे one zero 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 zero, तो इसने बता दिया ये दस खरब है। मान लीजिए दस खरब एक करना है तो दस खरब एक, तो नीचे की लाइन में पूरा आंसर आ जाता है। बीच में आप नंबर डाल दीजिए दस खरब दो लाख एक। ध्यान रखना है कि नंबर आपने ऊपर के ही इस रो में डालना है। जैसे यहाँ पर हम डाल रहे हैं, आप कहीं भी इस सेल में कोई भी नंबर डालेंगे तो एकदम से आपको आंसर दे देगा।
दोस्तों, इसको इस प्रकार से डिज़ाइन किया है। दूसरी शीट में इसको बिल्कुल बेस रूप में रखा है। यहाँ देखिए आप, मैं जैसे यहाँ पर अंक डालेंगे तो आपका रिजल्ट आएगा। इस सेल में अंक नहीं होंगे। तो अठासी खरब अठासी अरब अठासी करोड़ अठासी लाख अठासी हज़ार आठ सौ अठासी आपने लिखा है। और अगली शीट में हमने इस प्रकार से रखा है, थोड़ा सा इसको कलरफुल किया है। निन्यानवे खरब निन्यानवे अरब निन्यानवे करोड़ निन्यानवे लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे। अगली शीट में थोड़ा सा डिज़ाइन इस प्रकार से आप अंक यहाँ डालेंगे। कोई भी अंक डालिए, हम इसमें अंक इस प्रकार से डाल देते हैं। तो आप देखिए बीच में जो खाली है दैट मीन्स ज़ीरो है। ज़ीरो डालेंगे तो भी ठीक है, नहीं तो इसे पता है कि आपने बीच का जो नंबर है वो ज़ीरो रखा है। बारह खरब पैंतालीस अरब सताईस करोड़ छियानवे लाख बीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ। अब ये बारह खरब है, पैंतालीस अरब सतासी करोड़ छियानवे लाख बीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ। दोस्तों, ये शीट आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। इसको आप बहुत तरह से यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर इसका जो डिज़ाइन इस प्रकार से है, कोई भी नंबर आप डाल के देखिए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसका जो आउटपुट नीचे आ रहा है दस अरब दस खरब ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह। आप इसमें खाली छोड़िए या आप नंबर डालिए। अभी यहाँ पर हमने इसे दस खरब तक लिया है। दोस्तों, इसको इससे और ज़्यादा एक्सपेंड किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पाँच मिनट में मैं इसे जहाँ तक आप चाहें वहाँ तक ले जा सकता हूँ, लेकिन इतना काफ़ी है छोटे बच्चों के लिए और आपके लिए। आप इस शीट को अपने फ़ोन पे यूज़ कर सकते हैं। फटाफट नंबर डाला और नीचे से इसको कॉपी किया और लिख दिया। अब इसके लिए कौन सा फार्मूला लगा है, कहाँ कहाँ फार्मूला लगा है, अब ये बात डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो बिल्कुल हिंदी में लिखा गया, कोई फार्मूला नहीं है। आप क्लिक करके देख लीजिए, या कोई फार्मूला नहीं है। यहाँ भी कोई फार्मूला नहीं है, इस तरफ भी कोई फार्मूला नहीं, फार्मूला यहाँ भी नहीं है, सिर्फ यहाँ पर फार्मूला है। ये दो सेल मर्ज किए गए हैं, यहाँ पर ये फार्मूला है, आप देख सकते हैं। ये हिंदी में इसलिए दिख रहा है क्योंकि हमने अभी फॉन्ट हिंदी लेके रखा है। आप एड्रेस बार में देख सकते हैं, फार्मूला बार में देख सकते हैं, यह फार्मूला इस प्रकार से है। ये पहले सेल का फार्मूला है, इसको मैं आपको नीचे टेक्स्ट बॉक्स में दिखा देता हूँ।
आपने जब भी नंबर डालने तो एक किसी एक सेल में दो नंबर नहीं डालने, क्योंकि जैसा आप जानते हैं कि नंबरों की अपनी पोजीशन होती है, इसलिए हमने इनको अलग अलग कॉलम में रखा है। आपका आंसर इसमें बिल्कुल ठीक से आएगा। अगर आप चाहते हैं कि एक ही सेल में आप अंक दें और उसके बाद सीधे रिजल्ट, ऐसा भी हम तैयार कर सकते हैं। इसके लिए हमारा दो मिनट की और मेहनत और लगनी है। अगर आपको ऐसा चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, इसके लिए मैं आपके लिए फॉर्मूला अलग से लिख के दूँगा। आप इस पूरी वर्कबुक को, जिसमें अलग अलग डिज़ाइन के साथ हमने शीट तैयार करके रखी है, आप इसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करें और उसके बाद इसे यूज़ करें। दोस्तों, ये फॉर्मूले को अगर आप विस्तार से समझना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, आपको मैं इसे पूरे विस्तार के साथ समझा सकता हूँ और इस पे जो भी आपकी क्वेरी है, जो भी डाउट है, वो भी क्लियर कर सकता हूँ। इससे पहले जो एक्सेल में इस प्रकार की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो ऑप्शंस होती हैं वो इस प्रकार से कि आपको अपने एक्सेल के अंदर कुछ बीबीए कोड डालने होते हैं। दैट मीन्स कि आपको अपने एक्सेल के सॉफ्टवेयर में कुछ चेंज करवाना पड़ता है, जो आप लोगों के लिए एक दिक्कत बड़ा कार्य है। अब वो कहाँ कहाँ करेंगे आप, ये शीट आप कहीं भी यूज़ कर लीजिए, इसमें सिंपल फॉर्मूला है और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। एक बार फिर बता रहा हूँ कि आपको यहाँ पर नंबर डालने हैं, आप नंबर नहीं डालते हैं ये बिल्कुल ब्लैंक हो जाएगा। आपका नंबर छोटा है, ज़रूरी नहीं आप दस खरब तक, आप दस हज़ार के बाद का आपका नंबर है उसे डाल दीजिए आप, तो वो ये उसी को रिजल्ट में बताएगा। निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे। अब आपका यहाँ ज़ीरो है, ज़ीरो है, ज़ीरो है, ज़ीरो है, तो नब्बे हज़ार सीधे बनता है। अब मान लीजिए यहाँ पर कोई अंक है तो नब्बे हज़ार तीस, मान लीजिए यहाँ पे कोई अंक है तो छोटा ही फिगर है, बड़ी फिगर है, उसको नंबर में, उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करने के लिए हमने ये शीट बनाई है। आप इसे हिंदी से अंग्रेजी में भी ले सकते हैं, उसके लिए थोड़े से चेंजेस करने होंगे। दोस्तों, इस शीट में जो नंबर आते हैं उसका एक डेटाबेस हमने हल्का सा साथ में लिया। अगर आप स्क्रॉल बार आगे करें तो यहाँ पर हमने गिनती लिखी है, आप इसे ध्यान से देखें, सिंपली गिनती लिखी है, इसे डिलीट नहीं करेंगे। अब यहाँ जो तीस आ रहा है, नब्बे आ रहा है, वो यहाँ से लिया गया है। इसमें कुछ मैंने येलो कलर में हाईलाइट किए हैं। यहाँ पर जो भी ये हिंदी में लिखा गया है, ये आपके स्कूल के ग्रामर्स और जो चार्ट छपते हैं वहाँ से लिया गया, इंटरनेट से लिया गया है। अगर इसमें स्पेलिंग्स मिस्टेक आपको लगे तो आप यहाँ आकर के चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर चेंज हो जाएगा। आपको इसमें चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। और हम चाहते तो इसे फॉर्मूले में भी डाल सकते थे, लेकिन इससे क्या होता है कि कई बार कोई विवाद खड़ा हो जाता है कि नहीं जी अट्ठाईस इस प्रकार नहीं होता, किसी और प्रकार होता है। तो जो आपको सही लगे, जो यूँ तो मैंने जो सबसे सही है उसको लिया है, फिर भी आपको लगे कि इसमें थोड़े चेंजेस होने तो आप इस लिस्ट में इसको डाल दीजिए। आपको ज़ीरो से लेकर के 99 तक की गिनती लिखनी है। जिस पे कोई विवाद नहीं, वो मैंने कलर से बाहर रखा है। बयासी में आधा बौ हो सकता है या पूरा हो सकता है। ये अभी तक डाउट्स में ही है, क्योंकि मैंने देखा कि अलग अलग बुक्स में अलग अलग है। तो आपको जो बिल्कुल ऑथेंटिक बुक मिले, जहाँ पर इसके बारे में सही जानकारी मिले, उसको आप यहाँ ले सकते हैं। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो please like, subscribe and share the channel.